अपने हक और अधिकारों के लिए लड़ते लड़ते यदि आप शहीद भी हो जाते हैं तो आपकी आने वाली पीढ़ियाँ इसका बदला अवश्य लेंगी। और यदि आप गुलाम बनकर सहते रह जाते हैं तो आने वाली आपकी पीढ़ियाँ भी गुलाम बन जाएँगी। इसलिए अपने हक और अधिकार के लिए आवाज उठाएँ। शिक्षा का यही महत्व है। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार pvrstudy में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बिल्कुल बढ़िया चल रही है। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की आपकी एक और क्लास, जो भी कैंडिडेट जुड़े हैं उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। तब तक कुछ और भी बच्चे जुड़ जाते हैं, थोड़ा टाइम लगता है दो मिनट क्लास में जुड़ने में, एक मिनट, उसके बाद क्लास आगे बढ़ती है। रजनी यादव जी आपका कमेंट आ रहा, आलोक, अरुण, सूरज, अमन, हरदीप पांडे, राजदीप पांडे, पंकज कुमार, राजन कुमार, जॉन लीवर, पता नहीं क्या क्या लिखा है इन्होंने भैया, जॉनी लीवर, अलका शुक्ला, राम प्रताप, अंकुश सिंह, ग्रेटर ठाकुर, नारायण माली, प्रमोद, राम प्रताप, उमेश नायक, सूर्यकांत, पूर्णिमा सिंह, आसिफ खान, बहुत बहुत थैंक यू सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉपिक क्या है? वर्गमूल, घनमूल। आप लोग पढ़ रहे थे ना, तो भैया ये बताओ, कल आपने ये पढ़ा था अंडर रूट सात ना, इसका मान कितना आएगा? एनीवन कोई बताएगा? हाँ ट्राई कर लो एक बार, कितना आएगा वर्गमूल? मुझे उम्मीद है कि मैंने लगभग सिखा दिया आपको जितना जरूरत थी। इसके अलावा और डिटेल में अगर विस्तार से पढ़ना है तब यहाँ पे टाइम नहीं है, आप pvrstudy ऐप में एनरोल कर सकते हैं। आज घनमूल पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? घनमूल। यहां दिख रहा होगा आपको क्यूब रूट। क्यूब रूट क्या होता है? आ, ये भी सिंपल वैसे ही होता है जैसे आपका वर्गमूल होता है वैसे घनमूल भी होता है, इसमें थोड़ा सा अंतर होता है। वर्गमूल में दो दो का पेयर बनता है, घनमूल में तीन तीन का, मतलब पति पत्नी के साथ वो भी इसमें अलाउ होता है। देखो कैसे क्या, आइए बात करते हैं पूरा मेन टॉपिक पे। इसका घन तो आपको याद होगा ना भैया, ये सब तो आपको याद होगा।
ये समझ में आया? सबको याद है ना? ठीक है, तो हम बिल्कुल स्टार्टिंग से ही जो कुछ भी यहाँ कहानी करेंगे बिल्कुल शुरू से ही करेंगे। अगर आपको math में कुछ भी नहीं आता, आप यकीन मानिए हम आपको math सिखाएंगे, पूरी गारंटी है, बस जाना नहीं क्लास छोड़ के। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि घनमूल क्या होता है। घनमूल क्या होता है, देखो मेरे भाई समझो कहानी क्या है पूरी। ये संख्या है, संख्या का घन, और ये है घनमूल। संख्या मान लेते हैं मैंने दो ले लिया, संख्या का घन किया आठ आ गया ना। हम्म, और जब घनमूल किया तो क्या हुआ पता है आपको? घनमूल किया तो आठ का घनमूल, यहां पे तीन रहेगा जरूर, फिर से दो आ गया। क्या समझ में आया आपको? कुछ समझ में आया थोड़ा बहुत? नहीं आया? देखो समझो, ये घन मूल ऊपर दिख रहा है ना, घन धन मूल बराबर घनमूल, यानी जो मूल संख्या थी इसी संख्या को हम क्या बोलेंगे, एक प्रकार ये मूल संख्या है, ठीक है। इसका घन किया और फिर उसका जब वर्ग सॉरी मतलब घनमूल कर दिया तो फिर वही संख्या आ गई। कुल मिलाकर के आप ये समझ लो कि जो घनमूल होता है वो पहले से वही संख्या वास्तव में होती है, इसको बिगाड़ा गया होता है। मतलब ऐसे समझ लो कि कोई इंसान बहुत बिगड़ा हुआ है, बहुत खराब टाइप का है, बड़ा गलत गलत काम कर रहा है, फिर अचानक वो सुधर के अच्छा हो जाता है, तो पहले भी वो अच्छा ही था, उसको बिगाड़ा गया था, बीच में वो बिगड़ गया था कुछ दिन के लिए बस, फिर पहले जैसे अच्छा हो गया। समझ रहे हो? तो वैसे ये संख्या क्या है, मेन संख्या दो ही है, इसी का घन करके इसको आठ बनाया गया था और फिर इसका घनमूल किया तो फिर वही हो गया। बस जैसे सिंपल है, पानी को जमा के बर्फ बना दो, बर्फ को पिघला के फिर पानी बना दो। कुछ विस्तार से समझ रहे हो कि नहीं? अंदर की बातें समझ रहे हो क्या कहना है? ठीक है, जैसे संख्या तीन ले लिया, तीन का घन कितना होता है? सत्ताईस। सत्ताईस का घनमूल कितना आया? फिर से तीन आ गया।
आ, भूरा राम हाँ कमेंट आ रहा है। अनूप, अनुज, उमेश नायक, सीनू कुमारी वेरी गुड आइए। अच्छा है। तो ये तो बात हो गई एक सिंपल सी कुछ समझने वाली। अभी और कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, उनमें चलो। घनमूल निकालने की दो विधियाँ हैं, वर्गमूल विधि और, ओ सॉरी यार, वर्गमूल नहीं, गुणनखंड विधि और भाग विधि। आज हम गुणनखंड विधि की बात करेंगे, फैक्टर मेथड। घनमूल निकालने की गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि मीन्स फैक्टर मेथड। सबसे छोटी नंबर लेते हैं आठ। आपको इसका घनमूल बताना है। एनीवन कमेंट करेगा कोई? सबसे पहले कौन बताएगा? चलो। चलो भैया, चलो चलो चलो। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। मेरी वॉइस रिपीट हो रही है क्या? नहीं हो रही ना? ठीक है, इसका आंसर आएगा दो। वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे। आ, सबसे पहले माई फुटपाथ, ये माई फुटपाथ इनका नाम है, काहे को बोल रहे हैं भगवान जाने। ठीक है, आइए सबसे पहले इसका गुणनखंड करते हैं। तो मेरे भाई आठ का गुणनखंड दो गुणा दो तीन बार करेंगे। ठीक है, इसमें तीन तीन का पेयर बनता है, एक पेयर से एक दो बाहर निकल गया, बस यही आंसर होता है। जैसे अगला अंडर रूट सत्ताईस, सॉरी अंडर रूट नहीं क्यूब रूट बोलते हैं इसे। एक चीज ध्यान रहे, घनमूल और वर्गमूल के चिन्ह में मेरे भाई बहुत थोड़ा अंतर होता है, बहुत थोड़ा। इसको देखो और इसकी शक्ल देखो, दोनों में क्या अंतर है जान रहे हो? अगर इसके चुरकी पे कुछ लिखा नहीं है तो मतलब वर्गमूल निकालना है, अगर इसके खोपड़ी पे तीन लिखा है तो मतलब घनमूल निकालना है। समझ रहे हो? यानी इनका फैक्टर करके बराबर बराबर संख्याओं का फैक्टर करके तीन तीन का जोड़ा इसमें बनाना, इसमें दो दो का बनाना है। एक चीज और समझ लो यहाँ फ्री का, अगर यहाँ चार लिखा होता तो मतलब हमें बराबर बराबर की संख्याओं का पेयर करके चार चार की जोड़े बनाने की कोशिश करना है, लेकिन हमें ये सब बहुत कहीं मिलता नहीं, यही मिलता है। अंतर समझ में आया ना? तो घनमूल अगर कहीं आपको प्रदर्शित करना है तो उसके खोपड़ी पे चुरकी पे तीन जरूर लिखोगे।
आइए, सत्ताईस का आप जब फैक्टर करोगे तो तीन गुणा तीन गुणा तीन आएगा, पेयर में एक जोड़ा बनेगा, तीन बाहर निकल जाएगा। इसमें से जितने लोगों को गुणनखंड करना नहीं आता वो मुझे कमेंट करके यस बोलें। क्या आपको पता है सत्ताईस बराबर तीन गुणा तीन ये कैसे आया? जल्दी बताओ, मैं मार्कर में इंक डालता हूं, क्लास बहुत बड़ी नहीं चलेगी क्योंकि आप लोग शेयर वेयर नहीं करते हो। खूब दबा के शेयर कर दो या तो। सुमित साहू, यहां ट्रिक नहीं पढ़ना चाचा, नहीं ट्रिक वाले चले गए, ये ट्रिक उरिक नहीं लगाते यहाँ पे हम। यहाँ पे हम पढ़ा नहीं रहे, सिखा रहे हैं। पढ़ाने सिखाने में अंतर होता है। पढ़ना है तो कहीं भी जाओ, सीखना है तो यहाँ पे आओ। देखो सुनो फिर समझो, ये 27 का कैसे आता है जो तीन गुणा तीन, इसको पहले समझ लेते हैं। सुनिए, सबसे पहले हमें देखना है कि 27 ये किस प्रकार की संख्या है, इसकी जाति पाति बिरादरी, इसके नेचर व्यवहार समझना है। तो पहली बात तो ये एक विषम संख्या है, ऑड नंबर है। दूसरा ये एक भाज्य संख्या है, कंपोजिट नंबर है। तो कोई भी विषम संख्या वो दो से कभी जल्दी कटती नहीं है, कंप्लीटली डिवाइड नहीं होती है। तो सिंपल है, दो से नहीं होती अगर तो तीन से होगी। विषम संख्याएं अक्सर तीन से डिविजिबल होती हैं, अक्सर बोल रहा हूं, हर समय नहीं। तो तीन से इसको हम भाग करेंगे तो मेरे भैया हो, जब इनको तीन से भाग करोगे तो तीन नौ सत्ताईस, भागफल नौ आया जिसे इंग्लिश में क्वोशिएंट बोलते हैं। रिमाइंडर जीरो आया एंड डिवाइजर थ्री आया, डिविडेंड ट्वेंटी सेवन आया। हिंदी में डिविडेंड को भागफल बोलते हैं, क्वोशिएंट को भागफल बोलते हैं, रिमाइंडर को शेषफल बोलते हैं, डिवाइजर को भाजक बोलते हैं। तो जो भागफल आता है उसको यहाँ खोपड़ी के नीचे लिखते हैं और जिससे भाग करते हैं उसको यहाँ लिखते हैं। समझ में आया? यही प्रक्रिया आगे भी करते हैं। फिर तीन से भाग करोगे नौ में तो तीन आएगा, और फिर तीन से तीन में भाग करोगे तो एक आएगा। मैं लगातार बहुत तेज बोल रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा है, क्यों मुझे रुकना चाहिए क्या? तो इस तरह से ये गिनती यहाँ पे लिख लेते हैं, जितने बार ये डिवाइड हुआ रहता है उनको गुणा करके लिख देते हैं। इनका आपस में मल्टीपल करो, तीन त्रिका नौ, नौ का तीन में करोगे सत्ताईस, बराबर आ गया ना, इसका मतलब सही है।
ठीक है, डन। आगे बढ़ते हैं। आ, कितना मिनट हो गया यार, टाइम बड़े जल्दी बीत जाता है भाई, चौदह पंद्रह मिनट हो गया। आगे लिखो एक और, इसी तरह से चौसठ का, मेरे भाई चौसठ को भी ऐसे फैक्टर करेंगे, दो से भाग करो चौसठ में बत्तीस आएगा ना, करके देखो, दो से भाग करो बत्तीस आएगा, फिर दो से भाग करो बत्तीस में सोलह आएगा। चलो दो से भाग करोगे सोलह में आठ आएगा, फिर दो से भाग करोगे चार आएगा, फिर दो से भाग करोगे दो आएगा, फिर दो से भाग करोगे एक आएगा। एक दो तीन चार पाँच छह बार आया, छह बार आया ना, तीन तीन का जोड़ा बनता है, तीन ये और एक ये और दो ये, तीन तीन का दो जोड़ा बना है, तो इसको दो बार बाहर निकालते हैं, आंसर चार आएगा। सबको समझ में आया? तो आज इस क्लास में और इससे ज़्यादा वक्त इजाज़त नहीं देता है, हमारी कोशिश होगी जैसे टाइम बचता है हम आपको ये क्लास बड़ी बड़ी चलाएंगे, ठीक है। आप लोग चाहें तो PVR study app download करके सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जिसमें आप ढाई ढाई तीन तीन घंटे पढ़ सकते हैं। घनमूल आज मैंने शुरू किया, इस टॉपिक पे आपको मैंने दो चार कदम आगे बढ़ाया। कल की क्लास में इसके आगे डिस्कस करेंगे बड़े बड़े क्वेश्चन। आज आप बेस सीख गए हैं कि इनका बेसिक कैसे होता है, ठीक है। और ज़्यादा बच्चे बड़ी क्लास देखते नहीं, ये भी एक मुसीबत है, ठीक है ना भैया बाबू। तो छोटी छोटी क्लास होती तो बेहतर होती है, ज़्यादा बड़ा लोग देखते नहीं है। आशुतोष साहू, उम्मीद है कि आपको दिख भी रहा है और सुनाई भी पड़ रहा है, दोनों सही है ना। विनय कुमार, तरुन्नुम परवीन, ठीक है, वेरी गुड। अलका, मोहित, तो सभी को बहुत बहुत thank you. दस बजे से हम फिर लाइव आएंगे, हमारी कोशिश होगी कि दस बजे वाली क्लास बड़ी चलेगी। हाँ, तो आप लोग इतना देखिए, शेयर करिए, इसके सारे पार्ट्स आपको मिल जाएंगे। नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, कोई इंक्वायरी है क्लास के बारे में, अगर आप भी मैथ सीखना चाहते हैं तो संपर्क करें।